हेलो एवरीवन, आज है थर्ड अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं NHPC के बारे में। 92 रुपीस का शेयर है, आज हल्की सी तेजी है, एक परसेंट की रफ्तार पर है ये। और पिछले एक महीने का ग्राफ अगर आप देखो तो धीरे धीरे साइलेंटली ये मूव कर रहा है। आज की एक परसेंट की तेज़ी आपको उतनी बड़ी नहीं लग रही होगी, इवन कल भी कोई उतनी बड़ी तेज़ी नहीं थी, उससे पहले भी कोई उतनी बड़ी तेज़ी नहीं थी, लेकिन बहुत ही साइलेंटली ये मूव कर रहा है। 82 से 92 पे जा चुका है ये पिछले 10 दिनों के अंदर। तो काफ़ी अच्छी रफ्तार मैं कहूँगा कि यहाँ पर देखने को मिली है, रिकवरी कह लो कि देखने को मिली है, क्योंकि बड़े फॉल से ये गुजरा भी था, एक बड़ी तेज़ी आई थी, फिर बड़े फॉल से गुजरा, अब अच्छी खासी रफ्तार की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। हालांकि एक रेजिस्टेंस भी है यहाँ पर, बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो NHPC 92 रुपीज़ का शेयर और शानदार तेज़ी एक साल में देखी है। पचास रुपये से भाई साहब ये बहुत ही कम टाइम में चला गया था 103 पर। एक्चुअली में इंट्राडे में 115 रुपये का लेवल तक छुआ था इसने। उसके बाद जैसे ही इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स आए जो कि ख़राब थे, एक झटके में ये गिरा था, 80 पर गया, वापस तेज़ी आई 96 97 पे गया, वापस एक मेजर फॉल से गुजरा 78 रुपीज़ पे गया, अब वापस से धीरे धीरे भागने की कोशिश कर रहा है। और एक शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस यहाँ पर एटलीस्ट मुझे लगता है कि 95 टू 100 रुपीज़ के आसपास यहाँ पर देखने को मिल सकता है। और जहाँ तक बात करें कंपनी की, तो देखो पहली बार ऐसी तेज़ी आई है, क्योंकि 2009 से लेकर अब तक का अगर आप ग्राफ देख रहे हो तो भाई साहब इतनी बड़ी तेज़ी आज से पहले कभी नहीं आई थी। लेकिन आज से पहले पावर सेक्टर इतना ज़्यादा फोकस में भी नहीं था। सिर्फ ये सिर्फ NHPC ही नहीं, चाहे वो आप अदानी के शेयर्स देख लो, चाहे वो आप टाटा के शेयर्स देख लो, तेज़ी इतनी बड़ी आज से पहले वहाँ पर भी देखने को नहीं मिली थी। यहाँ पर अगर आप कंपनी की वेबसाइट पर चले जाओगे तो देखिए कंपनी पावर सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है। इनकी जो कैपेसिटी है वो हाइड्रो में सबसे ज़्यादा है, 7000 मेगावाट की कैपेसिटी इनकी हाइड्रो में है, जो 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 ये लोग फ्यूचर में और ज़्यादा बढ़ाकर 9000 मेगावाट तक लेकर जाने वाले हैं। इतना ही नहीं, कंपनी जानती है कि देखो भाई साहब रिन्यूएबल में भी हमें करना पड़ेगा, क्योंकि क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से बहुत ज़्यादा बेनिफिट जो है वो रिन्यूएबल्स में भी मिल रहा है, खास करके सोलार में और विंड में। तो हाल फिलहाल में पीएम मोदी ने इनका 380 मेगावाट का सोलर प्लांट जो प्लांट है वो भी लॉन्च करा हुआ था और वो भी कमीशन हो जाने वाला है इसी साल सितंबर महीने में। विंड एनर्जी भी सोल्यूशन प्रोवाइड करवाती है, जो कि अच्छी बात है। कंपनी लगातार अपनी कैपेसिटी को बढ़ा रही है, ये एक अच्छी बात है, अच्छी बात है इनके लिए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि चीज़ें बेहतर हो। और इवन मैनेजमेंट की तरफ से एक हिंट भी दिया गया था कि आज से 4-5 साल बाद जो सोलर और विंड वाला होगा वो एक अलग सब्सिडी के तौर पर होगा और उसको अलग से बाज़ार में लिस्ट भी करा जाएगा एक सेपरेट कंपनी के तौर पर।
तो ये भी एक हिंट दिया गया था, देखते हैं कि क्या होगा, लेकिन हालांकि वो बहुत लॉन्ग टर्म की बात हो गई, चार पाँच साल की बात हो गई। अभी से कुछ भी अज्यूम करना मुश्किल है। अभी तो भैया इतना ही है कि कंपनी अपनी कैपेसिटी को बढ़ा रही है, कंपनी अपना अभी हाल फिलहाल में कंपनी और पैसा भी उठा रही है बाज़ार से और उसका इस्तेमाल करेंगे अपने एक्सपांशन के लिए। हालांकि डेट डेफिनेटली है इस कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा, लेकिन उम्मीद करते हैं कि आगे अगर धीरे धीरे ये अपनी कैपेसिटी को बढ़ाएंगे और जिस तरीके से डिमांड जनरेट होने वाली है बिजलियों की, तो कहीं ना कहीं जो पावर कंपनी रहेगी वो फोकस में रहने वाली है और अच्छा खासा पैसा जो है वो छापने वाली है, उसमें कोई शक की बात नहीं है। यहाँ पर इसका वॉल्यूम अगर आप देखोगे तो बाजार जस्ट खुला है और तीन करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर ऑलरेडी यहाँ पर ट्रेड हो चुके हैं। कंपनी के अगर आप ऑल टाइम हाई देखो तो एक सौ पंद्रह का था, जो कि हाल फिलहाल में ही बना था, इंट्राडे में बना था। ये लो पंद्रह रुपए के करीब का है। मार्केट कैप नाइन्टी थ्री थाउजेंड करोड़ पहुंच चुका है। बहुत जल्दी ये कोशिश करेगा एक लाख करोड़ के मार्केट कैप पर जाने की, बहुत जल्दी कोशिश करेगा ये। और जहां तक बात करी जाए इस कंपनी के डिविडेंड को लेकर, तो देखिए डिविडेंड पेइंग शेयर तो है ये, ठीक है, और अच्छा पे कर रहा है, कोई बुरा डिविडेंड नहीं है मेरे हिसाब से। एक रुपये चालीस पैसे का पे किया है इस साल, और इवन पिछले साल भी दो बार पे करा था, पहले एक रुपये चालीस पैसे फिर पैंतालीस पैसे। और ये अच्छा डिविडेंड है क्योंकि पिछले साल अगर आप देखोगे तो ये तीस पैंतीस रुपये का शेयर था, तो भैया उस प्राइस के मुकाबले अगर दो रुपये का डिविडेंड पे करता है तो भैया अच्छा है। हालांकि अभी सौ का हो चुका है, मतलब होने वाला है, तो अगेन तीन गुना प्राइस हुआ है पिछले साल के मुकाबले, हो सकता है, तो उसका मतलब ये नहीं कि डिविडेंड भी उतना ज़्यादा पे करेगा, वो नहीं होगा शायद। यहाँ पर कंपनी अगर आप देखो तो according to money control user fifty fifty का रेशियो है, पचास परसेंट लोग कह रहे खरीदारी करो, पचास परसेंट लोग कह रहे बेचो और भाग जाओ यहाँ से। जहाँ तक बात करें वैल्यूएशन की तो चौबीस से पच्चीस का पी है इसका, सेक्टर पी बत्तीस का है। देखिए अभी जिस पोजीशन पर है डेफिनेटली वो अट्रैक्टिव लेवल हो सकता है, ठीक है। इवन उससे नीचे था तब भी मैंने कहा था कि अगर हाई लेवल से ट्वेंटी परसेंट का का डिक्लाइन आता है तो खरीदारी के मौके हैं। मतलब कि एक सौ तीन रुपये से जब ये गिर कर आया था अस्सी रुपये के करीब, डेफिनेटली वहाँ पर मौके थे और कई सारे वीडियोस मैंने बनाए भी थे कि मौके बनेंगे वहाँ पर। दो बार गया था ये और लंबा टाइम रुका भी था वहाँ पर। और यहाँ पर अगर मान लीजिए कि ये यहाँ से और ज़्यादा इनके शेयर में तेज़ी आ जाती है, ठीक है, देखो मेरा पॉजिटिव व्यू है डेफिनेटली, लेकिन वैल्यूएशन नाम की भी कोई चीज़ होती है। अगर मान लो कि यहाँ से ये बढ़कर एक सौ पंद्रह, एक सौ बीस पे चला जाता है, तब पॉजिटिव रवैया नहीं रहेगा। रीज़न सिंपल है कि तब इसका जो पी रेशियो होगा वो ऑलरेडी बढ़ चुका होगा और सेक्टर पी के आसपास चला गया होगा, तो वहाँ पर मैं इसको सस्ता नहीं कह सकता और वहाँ पर खरीदारी के मौके नहीं हो सकते हैं। लेकिन हाँ, तब ये ज़रूर होगा कि आने वाले इनके क्वार्टरली नंबर्स अगर तब अच्छे आते हैं और तब अगर पी रेशियो एडजस्ट हो जाता है तो बात कुछ और है, ठीक है। तो ये देखना भी ज़रूरी है कि इसका जो पी है वो सेक्टर पी से कम ही होना चाहिए। वो भी सेक्टर पी अगर बत्तीस का है तो इसका पी एटलीस्ट अट्ठाईस से उनतीस के ऊपर नहीं होना चाहिए। अगर वो चला गया तो डेफिनेटली आप उसको महंगा कंसिडर वहाँ पे कर सकते हो। पचास परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। फिनेंशियल अगर आप देखोगे इस कंपनी के तो लास्ट क्वार्टर के नंबर डेफिनेटली ख़राब थे, डेफिनेटली ख़राब थे।
490 करोड़ का इनका प्रॉफिट था, जो कि इससे पहले हज़ार पंद्रह सौ करोड़ के प्रॉफिट कर रही थी ये कंपनी। और जो रेवेन्यू था वो 2640 करोड़ का था, था मतलब 2640 करोड़ था, जो इससे पहले तीन हज़ार करोड़, अब मतलब तीन हज़ार करोड़ तक के रेवेन्यू थे इनके। तो डेफिनेटली ख़राब नंबर्स थे। लेकिन देखते हैं कि अभी मार्च में चीज़ें बदल पाती है कि नहीं। देखो मैं उम्मीद तो अच्छी करूँगा इस कंपनी से कि चीज़ें बेहतर हो इनके लिए, नंबर इनके अच्छे आए, और अगर वाकई में ऐसा होगा तो एक अच्छी तेज़ी आप और एक्सपेक्ट करोगे यहाँ पर, और पी रेशियो भी एडजस्ट होगा अगर नंबर इनके नतीजे अच्छे आते हैं आने वाले टाइम में। और देखिए एक्सपेक्टेड होता है पा-, के पावर कंपनी जो होती है उनके जो रिजल्ट्स होते हैं वो एक्चुअली में मार्च और जून में बहुत अच्छे आते हैं, ये एक्सपेक्टेड होता है। और मैं उसी चीज़ को यहाँ पर एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ कि आगे भी यही होगा। और देखो कंपनी अपनी कैपेसिटी को लगातार बढ़ा रही है। अगर सितंबर में इनका एक और जो सोलार का जो प्रोजेक्ट जो है वो कमीशन हो जाता है तो कहीं ना कहीं कैपेसिटी और ज़्यादा बढ़ती नज़र आएगी इनके आने वाले टाइम में, जो इनके लिए बेनिफिशियरी ही होगा। जो कंपनी अपनी कैपेसिटी बढ़ा पाएगी फ्यूचर में वो कंपनी मोटा पैसा छापने वाली है फ्यूचर में, इस चीज़ को याद रखिए आप। जहाँ तक होल्डिंग की बात करें शेयर होल्डिंग में, तो प्रमोटर की होल्डिंग 70.95% की है। हालांकि ये दिसंबर क्वार्टर के शेयर होल्डिंग पैटर्न है, मार्च में और कम होगी प्रमोटर की होल्डिंग। रीज़न कि इन्होंने मार्च क्वार्टर में तकरीबन 3.5% का स्टेक बेचा है सिक्सटी सिक्स रुपीज़ के ओ एफ एस वाले प्राइस पर। और यहाँ पर अगर आप देखो तो अच्छी बात यह है कि इंस्टीट्यूशंस की बाइंग है यहाँ पर अच्छी क्वांटिटी में, चाहे वो म्यूचुअल फंड की 8.17% हो या फिर डोमेस्टिक की 5.25 हो या फिर एफ I S के 7.38% हो। लेकिन देखना ये भी इंटरेस्टिंग होगा कि दिसंबर क्वार्टर तक इसका जो शेयर प्राइस था वो पैंसठ से साठ रुपये के करीब का था, अभी ये उससे ऊपर है। तो कौन खरीद रहा था कौन बेच रहा था वो भी देखना इंटरेस्टिंग होगा कि इंस्टीट्यूशन ने यहाँ पर बिकवाली करी है या फिर खरीदारी करी है, वो देखना यहाँ पर इंटरेस्टिंग होगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि भाई साहब बेचा ना हो इन्होंने। यहाँ पर रिटेल और अदर्स की मिलाकर 8.26% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 4.45% पर है, अदर पार्टीज 3.81% का स्टेक लेकर यहाँ पर बैठे हुए हैं। देखिए NHPC मेरे हिसाब से कंपनी ख़राब नहीं है, अच्छी कंपनी मैं कहूँगा इसको। हाँ इनके ऊपर डेट ज़्यादा है, डेफिनेटली डेट ज़्यादा है इनके ऊपर, लेकिन उम्मीद करते हैं कि जिस एक्सपांशन की तरफ कंपनी जा रही है आने वाले टाइम में ये उसको कम कर पाएंगे। और यहाँ पर मैं Buy on Dips की ही बात करूँगा, किसी भी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर्स भी खरीद के मत बैठ जाना, क्योंकि जब भी थोड़ी बहुत तेज़ी दिखाई है थोड़ा बहुत डिक्लाइन बीच बीच में हमें यहाँ पर देखने को मिला है, और एक रजिस्टेंस यहाँ पर ज़रूर है 95 टू 100 रुपीज़ के बीच में। और अगर यहाँ से करेक्शन बनता है तो मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि आपका नज़रिया यहाँ पर Buy on Dips का होना चाहिए। हर 10% के डिक्लाइन पर ऐड करने के जो मौके हैं वो आपको यहाँ पर ढूंढना चाहिए, और नज़रिया लॉन्ग टर्म का होना चाहिए, शॉर्ट टर्म का नहीं। और एटलीस्ट गर्मियों के माहौल में पावर कंपनियों के शेयर तो नहीं बेचने चाहिए, ठीक है, एटलीस्ट जून तक तो नहीं बेचने चाहिए। ये मेरा ओपिनियन है, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और NHPC के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। इसके अलावा एक और कंपनी है, सरकारी कंपनी SJVN, यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो बिल्कुल NHPC वाला ही चार्ट बन रहा है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो कमेंट में इसका भी नाम लिखेगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना ही जल्दी वीडियो आएगा। Thank you.